दोस्तों, अगर आप कमर दर्द से बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं तो इस चीज़ को सुबह और शाम सिर्फ सात दिन सेवन कर लो, भयंकर से भयंकर कमर दर्द जड़ से चला जाएगा। जी हाँ दोस्तों, जिनको उठने बैठने या फिर झुकने और रोज़मर्रा का काम काज करने में कमर दर्द होने लगता है, वे ज़रूर ट्राई करें। दोस्तों, इसे लेने से L4, L5 की परेशानी खत्म हो जाती है, S1 की समस्या और लो Back pain या फिर upper back pain, mid back pain, सारी की सारी जितनी भी समस्याएं हैं दर्द वाली, वो सब ठीक हो जाती हैं। ये इतना ज़बरदस्त औषधि नुस्खा है कि इसके सेवन से पहले दिन में ही आपको असर दिखना शुरू हो जाता है। इस नुस्खे को बनाने के लिए कौन-कौन सी जड़ी बूटी लेनी है, आइए जान लेते हैं। दोस्तों, इसमें आठ प्रकार की औषधियाँ ऐड करनी है। पहली औषधि है अजवाइन, दूसरी औषधि है सौंठ, तीसरी औषधि है मेथी दाना, चौथी औषधि अश्वगंध नागौरी, पांचवी औषधि मकोई, छठी औषधि लहसुन भुना हुआ कलियां लेनी है, सातवीं औषधि आंवला और आठवीं अंतिम औषधि है हरड़। आइए जान लेते हैं इन औषधियों की मात्रा और इन औषधियों की पहचान। तो देखिए, यह है अजवाइन। इस नुस्खे में आपको अजवाइन लेनी है सौ ग्राम। यह सौंठ, इस नुस्खे में आपको सौंठ लेना है पचास ग्राम। यह मेथी दाना, इस नुस्खे में ऐड करना है बीस ग्राम। यह अश्वगंध की जड़, इस नुस्खे में ऐड करना है सौ ग्राम अश्वगंध जड़। यह मकोई पंचांग, इस नुस्खे में सूखी हुई मकोई लेना है सौ ग्राम। यह लहसुन, इनकी कलियां भून लीजिए, भुनी हुई लहसुन कलियां लेनी है बीस ग्राम। यह आंवला, आपको इस नुस्खे में ऐड करना है तीस ग्राम आंवला। यह हरड़, गुठली निकाल लीजिएगा और हरड़ की छिक्कर लेनी है पचास ग्राम। आयुर्वेदिक नुस्खा बनाते समय कुछ बातों का आपको विशेष ध्यान रखना है। नंबर वन, सभी औषधियाँ बताई गई मात्रा के अनुसार ही लें। नंबर दो, जो भी जड़ी बूटी ले सभी को अच्छे से साफ कर ले। नंबर तीन, जड़ी बूटी सड़ी या बहुत पुरानी ना हो और औषधि ले। नंबर चार, सभी औषधियाँ शुद्ध और असली होनी चाहिए, नकली औषधियाँ ना ले। सभी को खरल मूसल में डाल करके कूट पीस करके आप महीन चूरन कर ले, कुछ इस तरीका से। फिर इस महीन चूरन को छन्नी में डाल करके अच्छे से छान लीजिएगा। जब यह महीन चूरन छन करके रेडी हो जाए तो फिर इसे आप एक डिब्बे में बंद करके रखिए ताकि ज़रूरत पड़ने पर यूज कर सकें और ये लंबे समय तक इफ़ेक्टिव रहे, ख़राब ना हो। अब देखिए दोस्तों, इस दिव्य चूर्ण को हम अब समझ लेते हैं सेवन करने से होने वाले फ़ायदे। तो देखिए, इस चूर्ण को कुछ दिन सेवन करने से आपका भयंकर से भयंकर कमर दर्द जड़ से ठीक हो जाता है। जिनको उठने, बैठने, झुकने या रोजाना का कामकाज करने पर हमेशा कमर में दर्द होने लगता है, L4 L5 की समस्या बनी रहती है, L5 S1 की परेशानी होती है और कमर के ऊपर नीचे मध्य वाले भाग में दर्द होता रहता है, तो सारी समस्याएं ठीक हो जाती हैं। अब आइए समझ लेते हैं इसके सेवन करने का तरीका। तो देखिए दोस्तों, इस औषधि नुस्खे को आपको खाना खाने के आधे घंटे बाद सुबह और खाना खाने के आधे घंटे बाद शाम को सेवन करना है। दिन में दो बार सुबह शाम एक एक चम्मच या आधी आधी चम्मच आप इसे सेवन करिए। ऊपर से हल्का गुनगुना जल का सेवन करें। ऐसा कुछ दिन प्रयोग करने से आपका कमर दर्द बिल्कुल ठीक हो जाता है। तो दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगा ना तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। हाँ, बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा ताकि जो वीडियो डालूँ उसकी जानकारी आप तक पहुँच सके।